Hello guys, welcome back to my channel. तो पिछले वीडियोस में हमने आ, कुछ डिजिटल इनिशिएटिव्स डिस्कस किए थे जो कि आपके यूजीसी के पेपर वन के लिए, यूजीसी के पेपर वन के लिए और uphesc की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वो जीएस का पोर्शन कवर करते हैं। और अगर आपने मेरी पहली वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ जाकर उन्हें देख लीजिए। मैंने बहुत सारे डिजिटल इनिशिएटिव्स डिस्कस किए हैं और भी वीडियोस आएंगी इस पर, ठीक है। तब तक के लिए आप तब तक के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और अगर आपने अभी और भी मे, मेरे चैनल पे मैंने आईसीटी ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया है, जितना थ्योरेटिकल पार्ट था वो सब कंप्लीट हो चुका है। और अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिले, ठीक है। तो हम कुछ डिजिटल इनिशिएटिव्स डिस्कस करेंगे। ओके, वर्चुअल लैब। तो वर्चुअल लैब क्या होता है? वर्चुअल लैब क्या होता है? वर्चुअल लैब होता है जैसे कि मैंने कहा कि हम टर्म्स के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे, ठीक है। तो टर्म्स को समझते हुए हम पढ़ेंगे कि क्या हो सकता है ये इनिशिएटिव। तो virtual means which does not have physical appearance, ठीक है, जिसकी फिजिकल अपीयरेंस नहीं होती, जिसको हम सिर्फ देख सकते हैं, ठीक है। जैसे अभी आप मेरी वीडियोस देख रहे हैं, सुन रहे हैं, but you can not touch them, ठीक। तो वैस-, वही होता है वर्चुअल। कोई फ़ोटो है वो आप देख सकते हैं, ठीक है, उसकी फिज़िकल अपीयरेंस नहीं है, बट कोई वीडियो है वो आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं, ठीक है। और तो इसको कहते हैं हम वर्चुअल। और लैब्स, लैब्स क्या होता है? जो लेबोरेटरीज होती हैं जहाँ पे प्रैक्टिकल्स होते हैं, एक्सपेरिमेंट्स किए जाते हैं, तो वो होता है लैब। तो ये इनिशिएटिव क्यों लिया गया है? Virtual Lab is a project initiated by Ministry of Human Resource Development, Government of India under the National Mission on Education through Information and Communication Technology. तो ये जो वर्चुअल लैब है ये इनिशिएटिव है, एमएचआरडी ने इसको इनिशिएट किया है under NM National Mission through Information communication and technology, ठीक है। तो ये जो प्रोजेक्ट है ये क्या कह रहा है, aims to provide remote access to laboratories in various disciplines of science and engineering for for students at all levels from gradu-, undergraduate to research, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो कोर्स है से लेके पो-, अ, रिसर्च तक के लोग, ये बेसिकली ये है कि रिमोट एक्सेस टू लेबॉरेटरीज, मतलब कि अगर ज-, अ, जैसे अग-, आप, अम, घर पर हैं, ठीक है, आप इंस्टीट्यूशंस नहीं जा सकते हैं किसी वजह से, तो आप क्या कर सकते हैं, आप घर बैठे-बैठे अपने लैब्स, अपने प्रैक्टिकल्स कर सकते हैं, ठीक। तो ये क्या है, रिमोट एक्सेस टू लेबॉरेटरीज, ठीक है। तो इसकी कुछ वजह रही है जिसकी वजह से ये वर्चुअल लैब आया है इनिशिएटिव। तो इसकी क्या वजह है, पहले तो ये ही है रिमोट एक्सेस, यानी कि जोग्राफिकल डिस्टेंस, जोग्राफिकल डिस्टेंस की वजह से, और, आ, दूसरा कि जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो बहुत कॉस्टली होते हैं, तो कॉस्टली इक्विपमेंट्स शेयर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो एक तो वो प्रॉब्लम, तो उसको क्या, उसको कंट्रोल करने के लिए ये डिजिटल इनिशिएटिव लिया गया है। और दूसरा ये कि जो बेस्ट टीचर्स होते हैं, जो मेंटोर होते हैं, तो वो बहुत कमी से मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेस्ट टीचर्स आपको, अ, प्रैक्टिकल्स बताएँगे एट एक ही टाइम पे बहुत सारे बच्चों को, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी प्रॉब्लम्स को डील करने के लिए ये इनिशिएटिव लिया गया है। अब हम इसका आगे बढ़ते हैं कि क्या है। It also intends to develop complete learning management system under A P A G P L 3.0 licensing, where the students can avail the various services, uh, various tools for learning, including additional web resources, video lectures, animated demonstrations and self-evaluation. तो यहाँ पे यही बोल रहे हैं कि, अ, यहाँ, अ, जो लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम है उसने स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग देने के लिए कि वो किस तरह से टूल्स को, इक्विपमेंट्स को यूज़ करें, तो उसके लिए एक अपना इनिशिएटिव लॉन्च किया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग सीख सकते हैं, स्टूडेंट्स जो होते हैं, लर्नर्स होते हैं, वो यहाँ पे सीखते हैं, इंक्लूडिंग एडिशनल किसके थ्रू वेब रिसोर्सेज बहुत सारे हैं, जैसे वीडियो लेक्चर्स हो गए, एनिमेशंस हो गए, या फिर आप अपने आप को ख़ुद को भी यहाँ पे सेल्फ इवेल्युएट कर सकते हैं कि आपको कितना आता है, कितना नहीं आ रहा है, कितना आपके समझ आया है, ठीक है। तो यहाँ पे सेल्फ इवेल्युएशन भी अवेलेबल है।
There is no compo there is also a component wherein costly equipment and resources are shared. तो यहाँ पे कॉस्टली एक्सपेंसिव इक्विपमेंट्स यहाँ पे शेयर की जाती हैं, which are other, uh, otherwise available to only a limited number of users due to the constraints on time and geographical distances. तो ये, ये वही बात जो मैंने बताया कि ज्योग्राफिकल टाइम डिस्टेंसेस की वजह से यहाँ, अ, ये वर्चुअल इनिश-, वर्चुअल लैब जो है वो इनिशिएट किया गया है, ताकि यहाँ पे ब-, जो पढ़ना चाहते हैं, जो कुछ करना चाहते हैं, उनके लिए कोई प्रॉब्लम ना हो and they can easily avail the services, और वो अपना प्रैक्टिकल, अपना एक्सपेरिमेंट वो घर बैठे बैठे कर सकते हैं। अब आता है ई यंत्र। तो ई यंत्र क्या होता है? यंत्र मतलब टूल या फिर आप कह सकते हैं मशीन। यंत्र मीन्स टूल या फिर मशीन, ठीक, ठीक है। तो ये यंत्र, इलेक्ट्रॉनिक यंत्र ये है। तो ये क्या है? इलेक-, ई यंत्र is a robotic outreach project and initiative of the Department of Computer Science and Engineering at the Institute of Technology Bombay IIT। तो ये जो प्रोजेक्ट है ये रोबोटिक्स आउटरीच प्रोजेक्ट, यानी कि ये रोबोटिक्स, अ, से रिलेटेड है, ठीक है। और ये जो इनिशिएटिव है ये किसने लिया है? Department of Computer Science and Engineering at the Indian Institute of Technology, IIT Bombay के Department of Computer Science and Technology ने ये इनिशिएटिव लिया है। और इस इनिशिएटिव को कौन फंड करता है? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन इसको फंड करता है, Government of India under National Mission on Education through ICT, ठीक है। The goal of e-Yantra is to complement existing higher education systems worldwide and solve local problems across variety of domains such as agriculture, disaster management, uh, ma-, manufacturing, def-, uh, defense, home, smart cities and service industries through technology. तो या, ये जो ये यंत्र है ये बेसिकली रोबोटिक्स को एनहांस करने का है, ठीक है। अ, मतलब रोबोटिक्स को एनहांस करने के लिए है रोबोटिक्स फील्ड में। यहाँ पे रियल वर्ल्ड सिचुएशंस जो होती हैं, सॉरी रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम जो होती हैं, उनको, उनका सॉल्यूशन, अ, क-, उनका सॉल्यूशन करने के लिए ये यूज़ किया जाता है, ठीक है। जैसे एग्रीकल्चर फील्ड हो गई, तो एग्रीकल्चर में क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं, रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम्स क्या क्या हैं, तो उनको ये सॉल्व करते हैं रो-, अ, ये यंत्र के थ्रू। अ, जो भी, अ, प्रॉब्लम्स होती हैं उनको स्टडी किया जाता है। यहाँ पे स्टडी करके कोई एक प्रोजेक्ट बनाया जाता है, उस पर पूरा स्टडी होता है, फिर वो प्रोजेक्ट पूरा तैयार होता है, फिर उसको आईआईटी बॉम्बे क्या करता है, देखता है कि ये कुछ काम आ सकता है कि नहीं आ सकता है, फिर उस पर वर्क किया जाता है, ठीक है। तो ये ई यंत्र इसलिए है क्योंकि ये रियल वर्ल्ड सिचुएशंस प्रॉब्लम्स को डील करता है और यहाँ पे ये रोबोटिक्स के एनहांसमेंट के लिए है, ठीक है।
The mission of this project, mission क्या है इस प्रोजेक्ट का, is to create next generation of engineers with a practical outlook to help in uh, providing pragmatic situations to real world problems. The initiative seeks to provide hands-on learning infrastructure to engineering students who have limited access to labs and mentors. तो यहाँ पे ये उनके लिए है बेसिकली जो इंजीनियरिंग फील्ड में अपना इंटरेस्ट रखते हैं और उनके लिए, अ, जो ईजिली लैब्स या फिर उनको अच्छे अच्छे बेस्ट टीचर्स नहीं मिल पा रहे हैं, तो वो ई यंत्र के थ्रू अपना जो है वो, अ, वर्क कर सकते हैं, ठीक है। ई यंत्र creates projects that aims to train teachers. तो यहाँ पे ई यंत्र ने प्रोजेक्ट भी, अ, डेवलप किया है जो कि, अ, टीचर्स को ट्रेन करेगा। M H R D sees the core skills developed by I I T B. All the projects and codes available on the e Yantra website. तो सारे के सारे प्रोजेक्ट्स अभी तक जो हुए हैं ई यंत्र के और जितने भी कोड, कोड्स वगैरह हैं वो सारे उसकी वेबसाइट पे अवेलेबल हैं एज ओपन सोर्स डॉक्यूमेंट, यानी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल जाएगा। The e-Yantra Robotics Competition is the flagship initiative of the e-Yantra project. तो ई यंत्र जो, अ, कंपटीशन, एक कंपटीशन कराता है ई यंत्र रोबोटिक्स कंपटीशन, जो कि इसका इन ई यंत्र प्रोजेक्ट का इनिशिएटिव है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है मैं आपको बता देती हूँ थॉरली, अ, कि यहाँ होता है the competition is open to all the students from engineering, engineering और पॉलिटेक्निक बैकग्राउंड, जो भी इंजीनियर, जो भी स्टूडेंट्स जो इंजीनियरिंग और पॉलिटेक्निक बैकग्राउंड से हैं, तो ये कंपटीशन उनके लिए है। कंप्राइजेस टू स्टेजेस, दो स्टेजेस में ये होता है। स्पैनिंग ओवर 6 टू 7 मंथ्स तक ये चलता है, ठीक है। The competition comprises two stages from which stage 1 is open to all, stage 1 सबके लिए है, to all and is a robotics mock, ठीक है। यानी रोबोटिक्स फील्ड में ये मॉक, ये मतलब मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स है जो कि कोई भी कर सकता है, फ्री में आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं if you are, mm, from the field of engineering and polytechnic background, ठीक है। अगर आप पॉलिटेक्निक फील्ड से हैं अ, और इंजीनियरिंग फील्ड से हैं तो आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। During the competition the participating teams are allotted themes with varying level of complexity that are abstractions of real world problems. तो यहाँ पे क्या दिया जाता है, हर एक टीम को थीम दी जाती है, ठीक है, एक थीम दी जाती है जो कि रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम से रिलेटेड होती है और वो बहुत कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम दी जाती है। फिर वो टीम क्या करती है, उस थीम पे काम करती है, ठीक है। थीम आप कह लीजिए या फिर कोई टॉपिक कह लीजिए, तो उस थीम पे वो काम करती है, फिर वो अपने प्रोजेक्ट्स को दिखाती है कि वो उस सिचुएशन, उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जा सकता है, उस सिचुएशन को कैसे हैंडल किया जा सकता है, क्या इसकी, अम, क्या इसकी सॉल्यूशंस रह सकती हैं, ठीक है। तो वो प्रोजेक्ट के थ्रू ये दिखाते हैं। तो ये जो प्रोजेक्ट के थ्रू ये दिखाते हैं ये होता है स्टेज टू में। A selected cohort from stage one, तो स्टेज वन में जो होते हैं वो सिलेक्ट होते हैं और वो जो स्टेज वन में सिलेक्ट होते हैं वो स्टेज टू में पहुंच जाते हैं, ठीक है। अब क्या होता है यहाँ पे, the leading five to six, the leading five to six teams from stage two are hosted for national finals at IIT Bombay in March every year. तो यहाँ पे जो, अ, स्टेज टू में सिलेक्ट होते हैं वो किस में पहुँच जाते हैं, फाइनल में, national final, all over India ये होता है। कौन कराता है, आईआईटी बॉम्बे कराता है। मार्च में, हर मार्च को, हर साल के मार्च में ये होता है, जहाँ पे वेयर दे डिमॉन्स्ट्रेट देयर प्रोजेक्ट्स, अपने प्रोजेक्ट जूरी के सामने डिमॉन्स्ट्रेट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे, अ, in twenty twenty the competition has extended to international students, international students reaching out to countries in the neighbouring regions. Like पहले तो क्या होता था, ट्वेंटी ट्वेंटी से पहले ये नेशनली इसको, अ, ऑर्गेनाइज किया जाता था इस कंपटीशन को, बट ट्वेंटी ट्वेंटी में इसमें अदर कंट्रीज़ के भी स्टूडेंट्स को पार्टिसिपेट करने का मौका दिया गया, ठीक है, जिसमें से हैं एशियन कंट्रीज़ के, एशियन नेशन के, और Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation, और दो कंट्रीज़ इन अफ्रीका यानी नामीबिया एंड साउथ अफ्रीका। तो ये हो गया ए यंत्र। ए यंत्र क्या है, रोबोटिक्स का एनहेंसमेंट है, और यहाँ पे रियल वर्ल्ड सिचुएशन प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाता है कि किस तरह से रोबोटिक्स, अ, का एनहेंसमेंट कर सकते हैं। अगर हमें कोई, कोई प्रॉब्लम आ रही है, जैसे एग्रीकल्चर सेक्टर में कोई प्रॉब्लम आ रही है, स्मार्ट सिटीज़, अ, का कितना डेवलपमेंट हो रहा है, तो उसमें हम रोबोटिक्स को कैसे एनहेंस कर सकते हैं, कैसे उनको बढ़ावा दे सकते हैं, सो डैट हमारा काम आसान हो जाए, ठीक है। तो बस यही है। और ये इंजीनियरिंग, अ, फील्ड से जो ताल्लुक़ रखते हैं ये उनके लिए है, ठीक है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब इट। अगर आप अभी तक ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ठीक है। कर दिया करो यार, कहना अच्छा नहीं लगता बार बार। Okay, next is campus connectivity. Campus connectivity मतलब कैंपस मतलब क्या होता है सबको पता है, एक एक राउंड, एक uh, क्या कह सकते हैं हम इसको, कैंपस को, um, एक, एक एरिया, ठीक है, एक पर्टिकुलर एरिया जहाँ पे क्या हो, कनेक्टिविटी हो, ठीक है। कनेक्टिविटी किस चीज़ की होनी चाहिए, कनेक्शन होना चाहिए, इंटरनेट कनेक्शन, ठीक है। थोड़ा अपना दिमाग भी लगा लो। अब establishment of, establishment of 1 Gbps connectivity to universities, universities and 25051 kbps broadband connectivity to colleges has been provision under NM National Mission on Education through ICT। तो यहाँ पे बोल रहे हैं कि 1 Gbps जिस कैंपस में, जिस यूनिवर्सिटी में होगा, और टू फिफ, टू फाइव, टू फाइव नहीं, two zero five one two K B P S connectivity जहाँ पे ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी होगी। तो ये प्रोविज़न बनाया गया है कि हर यूनिवर्सिटी में 1 Gbps ये, अ, होना चाहिए कनेक्टिविटी। ये किसने बनाया है, नेशनल मिशन थ्रू ICT ने ये बनाया है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, on guidance from digital India, digital India की गाइडलाइन के तहत initiative of the PMO, now the MHRD has now decided that university campuses having 1 Gbps bandwidth shall be made Wi-Fi enabled campuses. तो यहाँ पे डिजिटल इंडिया की गाइडलाइन के थ्रू ये बोला गया है कि जितने भी सारे यूनिवर्सिटी या कॉलेजेस हैं जिनकी बैंडविड्थ है 1 Gbps, तो उनको वाईफाई इनेबल्ड होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोला, ठीक है, 1 Gbps bandwidth जिसका है उसमें वाईफाई होना चाहिए। तो ये वाईफाई क्यों होना चाहिए, देखो जितने भी सारे स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, आप जो आप हमारा लोकल नेटवर्क जो हम यूज़ करते हैं उससे हर साइट अवेलेबल क्या होती है, हर साइट पे हम नहीं कर सकते हैं, ठीक है, काम। तो कुछ साइट्स ऐसी होती हैं जो कि हम, अ, अपने सिर्फ वाईफाई के थ्रू ही उसको एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। जो कुछ बहुत सारी, जैसे अभी मैंने ये सारे इनिशिएटिव्स बताए हैं, तो इनको हम वाईफाई के थ्रू, अ, एक्सेस कर सकते हैं। और जैसे, अम, डिजिटल लाइब्रेरी होती हैं, डिजिटल लाइब्रेरीज होती हैं, यूनिवर्सिटी की डिजिटल लाइब्रेरीज होती हैं, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो कि हम सिर्फ वाईफाई के थ्रू ही एक्सेस कर सकते हैं, क्योंकि वो सर्विसेज सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए ही अवेलेबल होती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि कैंपसेस को वाईफाई इनेबल्ड होना चाहिए। It is very important for all the universities and colleges, ताकि वो अपने यहाँ अपने स्टूडेंट्स को एक फैसिलिटी दे सकें कि वो कभी भी कहीं भी, अ, कु-, कुछ भी कहीं भी अपनी स-, जो साइट्स हैं जो उनके लिए बेनिफिटेड हैं वो क्या कर सकते हैं, उसे एक्सेस कर सकते हैं फॉर देयर स्टडीज़।
All IITs and IIMs and NITs have established Wi-Fi campuses. इन सबके पास Wi-Fi campuses है। The process of laying the optical fiber and provision of Wi-Fi in central universities is currently underway. तो यहाँ पे कुछ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में ये सारा प्रोसेस अभी चल रहा है और कुछ में हो चुका है, कुछ में फाइबर ऑप्टिकल फाइबर्स की ज़रूरत है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कैंपस कनेक्टिविटी। नाउ ई पाठशाला, ई पाठशाला, तो ये अपनी भी पाठशाला, अपनी तो पाठशाला मस्ती की पाठशाला, तो ये वही है ई पाठशाला। ओके, तो पाठशाला तो पता ही है सब लोगों को कि क्या होता है। अब ई पाठशाला इज़ अ, ये ई पाठशाला है, मस्ती की पाठशाला नहीं है, ये पाठशाला है। E Pathshala is a portal app developed by C E I T and N C R T. N C R T और सी ई आई टी ने मिलकर इसको डेवलप किया है और it was initiated jointly by the Ministry of Human Resource Development, C I T and N C R T. और इसको बाद में एम एच आर डी ने क्या किया, in it was initiated jointly by, okay, इसको फिर एम एच आर डी ने ज्वाइन किया। फिर इसके बाद में एंड लॉन्च्ड इन, कब लॉन्च हुई है, 2015 नवंबर में। It host educational resources for teachers, students, parents, researchers and educators can be accessed on the web, is available on the Google Play, Windows, the content is available in English, Hindi and Urdu. तो ये जो एजुकेशन यहाँ पे क्या एजुकेशनल रिसोर्सेज प्रोवाइड करते हैं टीचर्स को भी, स्टूडेंट्स को भी, पेरेंट्स को भी और रिसर्चर्स को भी, एजुकेटर्स को भी। तो बेसिकली ये स्कूल लेवल से लेके आपके पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल तक है, रिस-, आप रिसर्च तक ये अवेलेबल है यहाँ पे सारे रिसोर्सेज, यानी फर्स्ट से लेके रिसर्च तक आप यहाँ पे कोई भी चीज़ आप ढूंढ सकते हैं, कोई भी रिसोर्सेज किसी भी तरह का, ठीक है, किसी भी तरह का क्या बुक्स वगैरह ये आप देख सकते हैं, ठीक। और ये जो कंटेंट है ये आपको इंग्लिश, हिंदी, उर्दू तीनों लैंग्वेजेस में मिलेगा। Okay, now the platform offers a slew of educational resources including NCERT textbooks for class 1 to 12. देखो 1 से लेके 12 तक NCERT books सारी आपको यहाँ पे अवेलेबल होंगी। Video, visual, audio, video, audio visual resources by NCERT, periodicals मिलेंगे, सप्लीमेंट्स मिलेंगी और टीचर ट्रेनिंग मॉड्यूल्स मिलेंगे। और यहाँ पर वैरायटी ऑफ अदर प्रिंट और नॉन प्रिंट मटेरियल्स भी आपको यहाँ पे अवेलेबल होगा, होता है। These materials can be downloaded और ये डाउन, और हाँ सबसे खास बात इसकी ये है कि यूजर्स को डाउनलोड करके ऑफलाइन भी पढ़ सकते हैं। And the most important thing is that the app supports flip book format, यानी कि फ्लिप बुक फॉर्मेट आपको यहाँ पे मिलेगा कि आप को क्या फीलिंग आएगी कि हम ऑनलाइन नहीं पढ़ रहे हैं, हम बुक से ही पढ़ रहे हैं, किताब से पढ़ रहे हैं। फ्लिप बुक फॉर्मेट में आपको यहाँ पे बुक्स अवेलेबल होंगी, ठीक है। Okay, so we have done with e Pathshala. E Pathshala किसके लिए था? वन टू ट्वेल्व टू रिसर्च तक ये अवेलेबल है। यहाँ पे एन सी ई आर टी बुक्स आपको अवेलेबल होंगी, टीचर्स ट्रेनिंग मॉड्यूल्स अवेलेबल होंगे और flip book, flip book format में आपको यहाँ पे, अ, बुक्स प्रोवाइड की जाती हैं, ठीक। Now talk to a teacher, teacher से बात करना। अब यहाँ पे टीचर से फ़ोन पे बात नहीं होगी, चिट चैट नहीं होगी। यहाँ पे किस तरह से टीचर से बात हो सकती है अभी देखते हैं कि developed by IIT Bombay is an initiative of National Mission on Education through ICT. It has been funded by MHRD to provide free access to selected few, selected few graduate and postgraduate courses. तो यहाँ पे ये जो इनिशिएटिव है ये बॉम्बे आईआईटी बॉम्बे ने लिया है। एमएचआरडी इसको, अ, फंड करता है to provide free access to selected few graduate and post graduate courses, यानी कि कुछ सेलेक्टेड कोर्सेज यहाँ पे आपको मिलेंगे। कुछ सेलेक्टेड कोर्सेज क्यों? क्योंकि ये आईआईटी बॉम्बे ने लॉन्च किया, तो यहाँ पे आपको जाहिर सी बात है कि कुछ सेलेक्टेड कोर्सेज ही मिलेंगे। इंजीनियरिंग से रिलेटेड होगा, यहाँ पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड होगा, ठीक है। Taught at IIT Bombay largely by distinguished faculty members and scholars. कुछ स्कॉलर्स होंगे, कुछ फैकल्टी मेंबर, प्रोफेसर्स वगैरह, टीचर्स वगैरह यहाँ पे होंगे जो कि पढ़ाएँगे। It, it uses AView collaboration tool developed by Amrita University for providing virtual cla-, classrooms to the faculty across the country. तो यहाँ पे AView, अ, सॉफ्टवेयर के थ्रू यहाँ पे विजुअल क्लासेस होंगी, होती हैं और ये अमृता यूनिवर्सिटी ने, अ, डेवलप किया है क्या एव्यू, ठीक है। These courses can be viewed absolutely free of charge at lower bandwidth on a personal computer that has a, तो ये बिल्कुल फ्री है। अगर आपके इंट-, आपके पास इंटरनेट कनेक्शन है, हेडफोन्स हैं, तो आप इसको, इस फैसिलिटी का, अम, क्या कहते हैं, उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। Okay, so we have done with these digital initiatives, but picture अभी बाकी है मेरे दोस्त, टू बी कंटिन्यूड। तो नेक्स्ट वीडियो में हम अभी इस, अभी और भी सारे डिजिटल इनिशिएटिव्स वो हम पढ़ेंगे। अभी हमने न्यूली जो लॉन्च हुए हैं वो तो अभी पढ़े ही नहीं हैं, रिसेंट जो अभी लॉन्च हुए हैं डिजिटल इनिशिएटिव्स वो तो अभी हमने पढ़े ही नहीं हैं, तो वो भी पढ़ेंगे। और इसके बाद ये सब हो, हो जाने के बाद रिसर्च एप्टीट्यूड हम स्टार्ट करेंगे। I know I am very slow क्योंकि एग्ज़ाम होने वाला है और पता नहीं कि कोर्स होगा कि नहीं होगा तब तक कंप्लीट, बट फिर भी आई एम हेल्पिंग यू। तो ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए प्लीज़, ठीक है।